तो नमस्कार दोस्तों, PUBLIC CARRIER YouTube channel पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 49568 के दोस्तों जो आगे मेडिकल होना है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना है, इन सभी के बारे में। दोस्तों Uttar Pradesh Police भर्ती प्रक्रिया में क्यों हो रही देरी, मुख्यमंत्री योगी ने बताई वजह, पूरी डिटेल के साथ में दोस्तों हम यहाँ पर जानेंगे और आप भी जान सकते हैं। दोस्तों ये यूपी जीओवी गवर्नमेंट जॉब के द्वारा बताया गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हिंदुस्तान के साथ हुए एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में यूपी पुलिस भर्ती प्रक्रिया पर हो रही देरी पर दोस्तों अपनी बात रखी। उन्होंने बताया कि पुलिस भर्ती परीक्षा में चयनित उम्मीदवारों का मेडिकल और प्रशिक्षण ट्रेनिंग सेंटरों में सीटें खाली होते ही कराई जाएगी। पिछले तीन वर्षों में 1.37 लाख पुलिसकर्मियों को भर्ती की कार्रवाई को दोस्तों इन्होंने सफल किया है। प्रदेश में पहले ट्रेनिंग स्कूलों की क्षमता 6000 थी, जिसे बढ़ाकर 12000 किया गया। अन्य राज्यों में पैरा मिलिट्री सर्विस की ट्रेनिंग सेंटरों में भी अभी उनकी ट्रेनिंग चल रही है। ये ट्रेनिंग सेंटर खाली होते ही यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा में सफल उम्मीदवारों को ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। यही कारण है कि अभी चयनित लोगों के लिए मेडिकल का जो है दोस्तों, मेडिकल के लिए प्रतीक्षा करनी पड़ रही है। जैसे ही ट्रेनिंग सेंटरों में जगह होगी, इनका मेडिकल करवाकर प्रशिक्षण शुरू कर दिया जाएगा। सोशल मीडिया से आवाज़ उठा रहे हैं दोस्तों इसके लिए अभ्यर्थी। आपको बता दें कि सिपाही भर्ती में शामिल अभ्यर्थियों ने बताया कि सिपाही भर्ती 2018 में इकतालीस पाँच सौ बीस पदों के लिए नियुक्ति होनी थी। लिखित परीक्षा, दस्तावेज सत्यापन, शारीरिक मानक परीक्षण और दक्षता परीक्षण के बाद चार चरणों में कुल पाँच यानी कि पचपन हज़ार चार सौ चवालीस अभ्यर्थी सफल हुए थे, लेकिन छत्तीस हज़ार दो सौ अट्ठासी पदों पर ही भर्ती की गई। शेष बावन सौ बानवे पद रिक्त हो गए। मेडिकल में अभ्यर्थी छट गए थे। अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया है कि तेरह हज़ार नौ सौ चौबीस ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने चार चरणों में सफलता हासिल की, लेकिन इसके बाद भी नियुक्ति नहीं की गई। अभ्यर्थियों ने भर्ती बोर्ड और सरकार को कई बार लिखित में अवगत कराया, धरना दिया और उनके खिलाफ लाठीचार्ज भी हुआ। बावजूद इसके अभी तक कोई परिणाम नहीं निकाला गया। सिपाही भर्ती परीक्षण में सफल उम्मीदवार लगातार सोशल मीडिया के जरिए दोस्तों अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो मेरा कहने का मतलब है 49568 का दोस्तों जो मेडिकल होगा उसके लिए अभी थोड़ा वेट और करना पड़ेगा, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वजह साफ कर दिया है कि ट्रेनिंग सेंटर अभी खाली नहीं है। ठीक है, जैसे ही ट्रेनिंग सेंटर खाली होंगे तुरंत के तुरंत मेडिकल करा लिया जाएगा। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको भी ये खबर पढ़नी है तो मैं आपको बता दूं आपको क्या करना है। देखिए आपको करना ये है, यूपी जी ओ वी आप एक ऐप है, आप उसे खोलिए, इस पर आप टिक कीजिएगा और इस पर जैसे ही टिक करेंगे आप, आपको ये बताएगा कि 10 घंटे पहले ये अपडेट डाली गई है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा, थोड़ा नीचे आइएगा और नीचे आने के बाद में देखिए ये आ रही दस घंटे पहले अपडेट डाली गई है, Uttar Pradesh Police भर्ती प्रक्रिया में क्यों हो रही देरी। तो आप भी भाई इसे चेक कर सकते हैं, ऑफिशियल तो नहीं है हालांकि ये, लेकिन दोस्तों ये इस ऐप के द्वारा आप सभी को बढ़िया बढ़िया अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी जाती है।